प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में rajasthan gk के 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए और ये सभी प्रश्न पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और डेली ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान के सबसे निकट कौन सा बंदरगाह है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। चेन्नई, मुंबई, कांडला या पारादीप। तो यहाँ पे ऑप्शन सी उत्तर रहेगा कांडला, जो कि राजस्थान के सबसे निकट में आता है। अब डिटेल में बात कर लेते हैं। कांडला बंदरगाह भारत के गुजरात प्रांत में कच्छ जिले के अंदर है और ये देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो वह कांडला बंदरगाह है। आयात निर्यात से पूरे विश्व के साथ ये जुड़ा हुआ है। कांडला बंदरगाह का प्रशासन कांडला पोर्ट ट्रस्ट के अंडर में आता है, ठीक है, जिसका पूरा नियंत्रण भारत सरकार के जहाज रानी मंत्रालय के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। कांडला का नाम जो अब बदल के दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया। यहाँ पे एक अच्छा क्वेश्चन बनता है कि कांडला बंदरगाह का जो नाम चेंज करके नया नामकरण क्या दिया गया, दीनदयाल बंदरगाह दिया गया, इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, सेवण घास किस जिले में विस्तृत रूप से उगती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेवण घास के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा गया कि ये सेवण घास होती क्या है, ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है, कौन से जिले में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताइएगा कि 20 में से आपके कितने सही हुए। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। तो आप लोग आंसर जरूर दीजिएगा। यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा, जैसलमेर में सबसे ज़्यादा सेवण घास होती है, ठीक है। इसका थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे कौन सा अच्छा क्वेश्चन बनता है। ये जैसलमेर में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा सेवण के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोटीन घास होती है और ये रेत के टीलों में उगती है। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, देश का जो कुल बाजरा उत्पादन राजस्थान का अंश आपको बताना है कि पूरे देश का राजस्थान के अंदर कितने परसेंट बाजरा उत्पादित किया जाता है। तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा, ठीक है। 20%, 50, 30, 60। तो यहाँ पे ऑप्शन सी उत्तर रहेगा 30%, ठीक है, लगभग 30 के आसपास है। अब डिटेल में बात करते हैं, देश में सर्वाधिक बाजरे का उत्पादन राजस्थान में होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि बाजरे का उत्पादन भारत के अंदर सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में होता है, तो वो राजस्थान है। राजस्थान में सर्वाधिक बोए जाने वाला खाद्यान्न बाजरा है, ठीक है, याद कीजिएगा बाजरा सबसे ज़्यादा राजस्थान में उत्पादन होता है। आप सभी से एक इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, इसका देखता हूँ कि कितने बच्चे सही आंसर दे पाते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक बाजरे का उत्पादन कौन से जिले में होता है, आप लोग आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। जयसमंद, सांभर, पिछोला या आना सागर।
तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा जयसमंद, जो कि सबसे दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। ठीक है, थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं, इसको ढेबर झील भी कहा जाता है। ठीक है, इसका दूसरा नाम ढेबर झील है। ये राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है। इस झील में सात टापू है, जिसमें से भील और मीणा जनजातियां रहती है। ठीक है, इस झील को एशिया का सबसे बड़ी कृत्रिम झील होने का गौरव है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि एशिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, तो वो ढेबर झील भी हो सकती है या फिर जयसमंद झील, दोनों ऑप्शन आपको मिल सकते हैं। ठीक है, ये उदयपुर के जिला मुख्यालय के मात्र इक्यावन किलोमीटर दूर पे दक्षिण पूर्व की ओर उदयपुर सलूम्बर मार्ग पे स्थित है। याद कीजिएगा कौन से मार्ग पे, उदयपुर सलूम्बर मार्ग पे है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। गन्ना उत्पादन में राज्य का अग्रणी जिला, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि गन्ना उत्पादन में राज्य का कौन सा जिला सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। बारह हो गया, कोटा, सवाई माधोपुर या बूंदी। तो ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, बूंदी में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है। अगर थोड़ा डिटेल में बात करें तो ये भारत का एक मूल पौधा है जो भारत से ही शुरुआत हुई थी शुरुआत में, ठीक है, और विश्व में सर्वप्रथम गन्ने का उत्पादन भारत में हुआ था। ठीक है, इसलिए भारत का एक मूल पौधा है। और वर्तमान में विश्व में गन्ने का जो सर्वाधिक उत्पादन भारत में होता है और भारत में उत्तर प्रदेश जो राज्य है वो गन्ना उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है और पूरे देश का चालीस परसेंट उत्पादन यूपी के अंदर होता है। तो याद कीजिएगा, यूपी के अंदर सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है। अगर राजस्थान की बात की जाए तो मात्र पॉइंट फाइव यानी आधा परसेंट ही उत्पादन होता है और सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए तो बूंदी जिले में उत्पादन होता है। ठीक है, बूंदी जिले में राजस्थान में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। ठीक है, और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग आंसर दीजिएगा। हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चों को लकी विनर भी मिल सकता है, तो आप लोग आंसर जरूर ट्राई कीजिएगा। डीडवाना, सांबर, लूणकरणसर या पंचभद्रा, तो ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा सांबर। ठीक है, सांबर कहाँ पे? ये जयपुर जिले में। ये राजस्थान की सबसे बड़ी झील है और राजस्थान राज्य में जयपुर नगर के समीप ये लवण जल खारे पानी की झील है। ये समुद्र तल से 1200 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और जब ये भरी रहती है तो इसका क्षेत्रफल 90 वर्ग मील रहता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि ये 1200 फीट ऊंचाई पे है। इसमें चार नदियां कौन सी कौन सी? रूपनगढ़ हो गया, मेंथा हो गया, खारी हो गया, खंडेला आके गिरती है। और इस झील में बड़े पैमाने पे नमक का उत्पादन किया जाता है, इसलिए राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राज्य में सबसे कम वन चूरू जिले में पॉइंट एट परसेंट सबसे अधिक वन कौन से जिले में? ठीक है, चूरू जिले में हमें पता चल गया कि मात्र पॉइंट एट परसेंट ही जो है वन है। बाकी आपको बताना है कि सबसे अधिक वन कौन से जिले में? जयपुर, दौसा, कोटा बारा या गंगानगर, हनुमानगढ़ या उदयपुर सिरोही। तो ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा उदयपुर सिरोही में।
अब डिटेल में बात करते हैं कि राज्य के अंदर बत्तीस हज़ार छः सौ उनचास वर्ग किमी क्षेत्र यानी लगभग 9.54% भूभाग पे वन है राजस्थान के अंदर, ठीक है। दोनों ही आंकड़े याद कर लेना, क्षेत्रफल भी याद कर लेना, ठीक है, कि इतने वर्ग किमी पे है और उसके अलावा जो परसेंटेज है इसको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। राजस्थान में सर्वाधिक वन कौन से में? उदयपुर के अंदर है तीन हज़ार एक सौ अट्ठारह की वर्ग किमी और जो कि तेईस पॉइंट टू फोर परसेंटेज है, ठीक है। याद कीजिएगा राजस्थान का परसेंटेज है, अगर देश की बात की जाए तो 9.54। और राज्य में जो न्यूनतम है वो हमने पढ़ लिया कि पॉइंट एट परसेंट है जो कि चूरू का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, राजस्थान का कितना परसेंट जो है पश्चिम में आता है? राजस्थान का कितना परसेंट भाग है पश्चिम में आता है? पचपन, छियासठ, बावन या इकसठ। तो ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, इकसठ परसेंट भाग राजस्थान का जो कि पश्चिम में आता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, राज्य का कितने परसेंट जनसंख्या कृषि एवं पशुपालक से जीविकोपार्जन करते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि राज्य के कितने परसेंट लोग हैं जो कि कृषि और पशुपालन पे निर्भर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग सही आंसर दे पाएंगे। तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही रहेगा, seventy five percent. Question number ten की बात करते हैं, निम्नलिखित में से नगर व संस्थापक का कौन सा जो जोड़ा है वो गलत है, आपको बताना है कि इनमें से तीन सही है और एक गलत है, ठीक है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लेना और rajasthan gk का हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको हमारे चैनल पे मिलेगा, तो आज ही सब्सक्राइब कर लेना। अजमेर राजा अजिराज ये ठीक है, जयपुर सवाई जयसिंह ये भी ठीक है, बीकानेर राव बीकाजी ये भी ठीक है, भरतपुर राजा भरत सिंह ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा उत्तर हो जाएगा, हमें गलत चुनना था, ठीक है। भरतपुर की स्थापना ठाकुर चूड़ामन सिंह है, ठीक है, चूड़ामती या फिर सॉरी चूड़ामणि या फिर जाट ने की या फिर, लेकिन इसके बाद जो है राजा सूरजमल ने भी इसे जो सजाया संवारा था। देखिए यहाँ पे दो आंसर बनते हैं, ठीक है, याद कीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, ठीक है, कई बार ये ऑप्शन में मिल जाता है, कई बार ये ऑप्शन में मिल जाता है, तो दोनों याद कर लेना, क्योंकि जो स्थापना की थी वो ठाकुर चूड़ामन सिंह ने की थी, लेकिन इसके बाद जो इसका विकास किया गया था, इसको सजाया संवारा गया था, वो किया गया था राजा सूरजमल के द्वारा। तो कहीं पे आपको राजा सूरजमल भी पढ़ने को मिलेगा, तो दोनों याद कर लेना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करते हैं, विश्व का दुर्लभ पक्षी जो कि साइबेरियन क्रेन किस अभ्यारण्य में देखने को मिलता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। बहुत फेमस है साइबेरियन क्रेन, सीता माता चित्तौड़गढ़ या घना पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर या मरु उद्यान चूरू या ताल छापर चूरू। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही उत्तर रहेगा, घना पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर के अंदर है।
क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, गर्मियों में आबू क्षेत्र में तापमान के कम रहने का कारण आपको बताना है। जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा कि गर्मियों के अंदर जो आबू के क्षेत्र के अंदर तापमान कम क्यों रहता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें पता है कि वहाँ की जो ऊंचाई है वो सबसे ज़्यादा है। ठीक है, ऊंचाई बहुत ज़्यादा है, तो ऑप्शन ए हमारा वहाँ पे उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, राजस्थान में बार बार होने वाले सूखे एवं अकाल का प्रमुख कारण क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा कि राजस्थान के अंदर बार बार सूखा अकाल क्यों पड़ता है, क्या वजह है उसकी? क्योंकि राजस्थान का जो है अकाल है सूखे से जुड़ा हुआ है। ठीक है, वनों का आक्रमण ये नहीं होगा, जल का अविवेकपूर्ण उपयोग ये भी नहीं होगा, अनियमित बारिश यहाँ पे ऑप्शन सी उत्तर हो जाएगा। बारिश का जो जब जरूरत होती है उस समय बारिश नहीं आना, अनियमित बारिश आना, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं, राणा प्रताप सागर राजस्थान के कौन से जिले में? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा कि कोटा, चित्तौड़गढ़, बूंदी या भीलवाड़ा। तो ऑप्शन यहाँ पे बी सही रहेगा, चित्तौड़गढ़ के अंदर राणा प्रताप सागर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं, झूमिंग प्रणाली द्वारा कृषि राज्य के किन जिलों में होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा कि झूमिंग कृषि कौन से कौन से राज्य में होती है, इसका जो मुख्य उद्देश्य क्या होता है, झूमिंग कृषि होती क्या है। देखिए मैं आपको बताऊं तो झूमिंग कृषि जहाँ पे पेड़ पौधे होते हैं या वृक्ष होते हैं उनको हटा के, उनको काट के, जला के वहाँ पे जो कृषि की जाती है, वहाँ पे लगभग दो तीन दो से तीन साल तक फसल होती है, वो भी प्रकृति पे निर्भर करती है, तो उसको झूमिंग कृषि कहा जाता है। ये डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर तीनों जिलों में होती है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं, राजस्थान के किस जिले में भाखड़ा नांगल बांध से सबसे अधिक सिंचाई होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि राजस्थान के कौन से जिले में भाखड़ा नांगल के बांध से सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है? गंगानगर, हनुमानगढ़ या चूरू या बीकानेर। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है बी उत्तर रहेगा, हनुमानगढ़ जिले में सबसे ज़्यादा जो है सिंचाई की जाती है, तो ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं, राजस्थान के सर्वाधिक एवं न्यूनतम औसत वार्षिक वर्षा वाले जिले आपको बताना है। सबसे ज़्यादा बारिश कौन से जिले में होती है और सबसे कम बारिश कौन से जिले में होती है, दोनों आपको बताना है। अगर बात की जाए सबसे ज़्यादा बारिश तो वो झालावाड़ में होती है और सबसे कम बारिश कौन से ज़िले में होती है तो वह जैसलमेर। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा जो बारिश कौन से एक एग्जैक्ट स्थान पे होती है तो वह माउंट आबू। ठीक है, अगर ज़िले की बात करें तो झालावाड़ रहेगा। ठीक है, सबसे कम बारिश जैसलमेर में होती है क्योंकि यहाँ की जलवायु और बारिश में बहुत ज़्यादा विषमता पाई जाती है, तो ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा, झालावाड़ सबसे ज़्यादा बारिश और सबसे कम बारिश है जैसलमेर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात की जाए, शेखावाटी भूभाग में कौन सी नदी बहती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि शेखावाटी भूभाग के अंदर कौन सी नदी बहती है, घग्गर, कांतली, लूनी या आज सॉरी जाजम। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा कांतली। कांतली नदी जो कि शेखावाटी भूभाग में बहने वाली नदी है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं, राजस्थान के किस जिले में कोई नदी नहीं बहती? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, बहुत बार रिपीट हो चुका है कि राजस्थान के कौन से जिले में एक भी नदी नहीं बहती, ठीक है। तो यहाँ पे जैसलमेर बाड़मेर ये नहीं होगा, गंगानगर बाड़मेर ये भी नहीं होगा, चूरू बीकानेर ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। चूरू और बीकानेर में एक भी नदी नहीं बहती, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं, चंबल नदी पे निर्मित गांधी सागर बांध किस स्थान पे? चंबल नदी पे जो गांधी सागर बांध बना हुआ है वो कौन से स्थान पे है? कोटा, चित्तौड़गढ़, मंदौर सॉरी मंदसौर या फिर बूंदी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा मंदसौर, जो कि एमपी में आता है, मध्य प्रदेश में आता है। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसका भी आप लोग आंसर जरूर देना। अगर आपको आंसर नहीं पता है तो भी ट्राई कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चे लकी विनर चुने जा सकते हैं, आपको प्राइज मिलने की भी संभावना रहती है, तो आप लोग इसका आंसर जरूर ट्राई कीजिएगा। राज्य में वनों का क्षेत्रफल कुल रिपोर्टिंग क्षेत्रफल का कितना परसेंट है? ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलते हैं 7.4 या फिर 9.49 या 1.044 या फिर 11.5%। इसमें आपको सही आंसर देना। और वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। और डेली ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लेना। पूरा rajasthan gk कवर कराऊंगा, हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा, राजस्थान का करंट अफेयर भी लेके आऊँगा। तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लेना, पास में जो घंटी बनी है उसको भी दबा लीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.